दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ के सुपरस्टार Rocking star yash की मूवी KGF Chapter 2 और नेपाली सुपरस्टार कहे जाने वाले अनमोल केसी के फिल्म ae mero hajur 4 की बहुत बड़ी clash होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जो कि नेपाली बॉक्स ऑफिस पर होने वाली है। नेपाल में एक साथ ये फिल्में रिलीज होगी, तो क्या इन दोनों में सचमुच में टक्कर हो सकता है और कौन सा फिल्म यहाँ पर जीत सकती है, इस बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, पहले तो सबसे बड़ी बात यह है कि Rocking star yash की फैन फॉलोइंग बहुत ही ज़्यादा नेपाल में है और ऊपर से KGF Chapter 2 साउथ की मूवी है, जो कि नेपाल के लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं साउथ की मूवी देखना। और सबसे बड़ी जो यहाँ पर पॉइंट वाली बात है कि KGF Chapter 1 जो आई थी वो बहुत बड़ी हिट हुई थी और लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं इस फिल्म का KGF Chapter 1 के बाद। अब KGF Chapter 2 आने जा रही है। लेकिन वहीं पर दूसरी ओर बात किया जाए, उसी तारीख पे नेपाली सुपरस्टार कहे जाने वाले अनमोल केसी का भी फिल्म नेपाल में रिलीज होने जा रहा है, जिस फिल्म का नाम है ae mero hajur 4, जो कि ऑलरेडी एक बहुत ही सुपर हिट फ्रेंचाइजी है, जिसकी हर एक फिल्म हिट होते जा रही है। नहीं तो बजा लो भाई, तुम हॉर्न बजा ही लो। सॉरी दोस्तों, थोड़ा डिस्टर्ब हुआ, लेकिन अब हम आते हैं अपने मुद्दे पे। तो अब एक ही डेट पे दोनों फिल्म आ रही है, दोनों नहीं बल्कि चार चार फिल्में एक साथ आने वाली है। तो क्या ae mero hajur 4 सर्वाइव कर पाएगी उस दिन, इस फिल्म के साथ में कॉम्पीट कर पाएगी? एक तो सबसे बड़ी फिल्म जो आ रही है KGF Chapter 2, जो कि तो बॉक्स ऑफिस पर तूफान बाढ़ जो जो बोल दो वो सब लाने ही वाले हैं। लेकिन दूसरी ओर थालापति विजय की फिल्म बीस्ट भी उसी तारीख को रिलीज हो रही है और हिंदी के साथ कई सारे लैंग्वेज में। तो यहाँ पर सबसे बड़ी टक्कर तो उन दोनों में ही होने वाला है। और तीसरी ओर अपने कबीर खान यानी शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी भी उसी दिन को रिलीज होने जा रही है। तो दोस्तों चार चार फिल्में और नेपाल में ये भी फिल्म आएगी ae mero hajur 4, जो कि एक साथ चारों फिल्म नेपाल के बॉक्स ऑफिस पर clash करेगी। तो दोस्तों आप लोगों से मैं पूछना चाहूँगा कि इस चारों फिल्म में सबसे ज़्यादा बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन कौन सी फिल्म करेगी और आप इन सब चारों फिल्मों में कौन सा फिल्म देखना प्रेफर करोगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे तरफ से दोस्तों मैं तो ये कहना चाहूँगा कि KGF Chapter 2 the king, चाहे उसके सामने कोई भी फिल्म आ जाए, उसे तो ख़त्म ही कर देगा KGF chapter 2। अरे भाई अपना दंगल के आमिर खान भी पीछे हट गया डर से। KGF चैप्टर की जो बज़ बना हुआ है उसे देखकर दंगल के आमिर खान को भी डर लग गया कि भाई इसके सामने मैं टिक नहीं पाऊंगा, और वो अपने फिल्म का डेट पीछे कर दिया, अब बाद में आने वाली है, शायद दिसंबर में आए लाल सिंह चड्ढा। लेकिन यहाँ पर जो फिल्में साफ साफ तौर पर clash करेगी नेपाल में वो ये फिल्में रहेंगी। जो फिल्म है KGF chapter 2, उसके बाद में रहेगा थलापति विजय की बीस्ट, और उसके बाद में रहेगा शाहिद कपूर का जर्सी, और नेपाली सुपरस्टार Anmol KC का फिल्म ae mero hajur 4। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट करके बताइए कि कौन सा फिल्म यहाँ पर जीतेगी और सबसे ज़्यादा बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन कौन सी मूवी करेगी नेपाल में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नेपाल से रिलेटेड और फिल्मी बातें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए Topic के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज़, have a nice day.